साथियो अभी अभी ऐसा चमतकार हुआ है जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दो सिर्वाले बच्डे को गाई ने साथियो चनम दिया है देशत में पूरा का पूरा गाउं आ गए हैं गाउं के लोगों की भीड़ लग रहे हैं ये लगातार गाउं से तो क्या बाहर से लोग देखने तक आ रहे हैं जीहां साथियो दो सिर्वाले बच्डे को जनम दिया है चमतकार हुआ है साथियो कोई तो इसे कुदरत का कहर बता रहा है कोई साथियो साथियो बता दे की से चमतकार बोल रहा है जिहां एक गाई के दो सिरवाले बचडे का जनम, जनम के कुछ दिन बाद बचडे की मौत हो गई दो सिरवाले इस बचडे के जनम के बाद गाउं के लोग देशत में आ गए ग्रामिनी सनों की गटना को देखकर हैरान रहे गई डेली स्टार की रिपोर्ट की मताविद मामला ब्राजिल के बाहिया इस्टेट के इस्तित्व प्राद दोड़ पेकसी गाउं का है जहां अठारे जुलाई को इक ग्रामिन के खेद में गाई ने तो सिरवाले बचडे को जनम लिया हलां कि पैदा होने के चार दिन बाद ये बचडे की मौत हो गई विचित्र रहे विचित्रे के दिखने वाले इस बचडे को जनम देने के बाद गाम वालों में धेसत आगे थे हलां कि डॉक्टरों की टीम ने बताया कि अल्ट्रा रेयर जेनेटिक डिफेक्ट से दो सिर के विचाथ पचडे का जनम हुआ है ये मैस से योगे ऐसा पहले भी कई बार हो चुका है जानवर पालने वाले ऐलीडन ओलीवेरा सूसा ने कहा कि यह एक दुरलब घटना है भी यह एक ऐसा मानने मामला है मेरी बेटी चक्ति थी क्योंकि उसमें ऐसी दुरलब अगटना कभी नहीं देखी उन्होंने कहा कि वे और बारा साल की बेटी एलेडा मुसूसा मुस्लिक मुस्किल से इस अजीव जीव के करेब पाई जा पाई क्योंकि गाए हमें उसके करेब नहीं जाने दे रही थी बिल्कुल भी और साथियो बात करें वो सिर्फ बच्चा चार दिन ही जिन्दा रहा गाएगा जी हैं साथियो बहुत दर्दनाख ख़बर वीडियो लाइक कमेंट सेर करें